hellow friends, आज हम इस video में बात करने वाले हैं कि आप अपने open board white board software से अगर आप कोई एजुकेशनल video बनाना चाहते हैं तो आप उसको कैसे रिकॉर्ड करेंगे अपने OBS studio से। जैसे कि पिछले एक video मैंने आपको बताया था कि आप open board white board software के यूज कैसे करेंगे और उसका कंप्लीट ट्यूटोरियल मैंने आपको पिछले video में बता चुका हूँ। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप उस video को एक बार देख लीजिए। और उसके बाद आती है कि आप उसको रिकॉर्ड कैसे करेंगे अपने OBS studio से, तो आज हम इस video में उसको पूरा डिस्कस करेंगे। तो इसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या है, आपको यहाँ पर अपना OBS studio open कर लेना इस प्रकार से, ठीक है। इस प्रकार अपना OBS studio open कर लेना और इसको यहाँ से मिनिमाइज कर देना है। और इसके बाद आपको अपना ओपन बोर्ड जो whiteboard software है उसको ओपन करना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर इस प्रकार आपका ओपन बोर्ड यानी कि यहाँ पर ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका इस प्रकार ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर अगर आप यानी कि यहाँ से अगर कुछ लगाना चाहते हैं, आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स में जा कर के इमेज वगैरह लगा सकते हैं। और इसके लिए तो ऑलरेडी जो ट्यूटोरियल है उसमें मैंने पूरा कंप्लीट में डिस्कस किया हुआ है। यहाँ पर आप जा कर के कोई एक न्यू डॉक्यूमेंट ले सकते हैं। और जैसे मैंने एक डॉक्यूमेंट देखिए यहाँ पर ले लिया है, ठीक है। और इसको हम नाम दे देते हैं डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पर हम इसको नाम देंगे, ये हो जाएगा, ठीक है। और इसको एंटर कर देंगे और डॉक्यूमेंट्स में क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको देखना है ऐड का ऑप्शन, ऐड में आपका ऐड फोल्डर कर देंगे। और इसके बाद आप यहाँ पर कोई इमेज लगा लीजिए, जैसे कि आपने कंटेंट रेडी किया है तो इसको इस प्रकार लगा देंगे। जैसे पीडीएफ है तो उसको लगा देंगे, अगर इमेजेज हैं तो उसको लगा देंगे। और यहाँ पर आप बोर्ड पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आएंगे तो देखिए आपके सारे यहाँ पर क्वेश्चन दिखेंगे। जैसे एक क्वेश्चन हम इस प्रकार ले लेते हैं, हमारा ये इस प्रकार का क्वेश्चन है और इसमें हम पेन ले लेंगे, ठीक है। और पेन में हम कलर चेंज करके आराम से यहाँ पर बता सकते हैं। और अगर चेंज करना है तो नेक्स्ट पेज करेंगे, प्रीवियस प्रीवियस, इस प्रकार देखिए हमारा ये वाला पेज आ जाएगा, ठीक है। और इसमें आप कलर चेंज करके कुछ लिख सकते हैं। तो इस प्रकार देखिए हमारा हो जाएगा आपका, ये आपका पूरा कंटेंट टाइप में बन चुका है। अब इसको रिकॉर्ड करने की मेन बारी आती है, तो इसमें आपको इस प्रकार पहले ओपन कर लेना है और इसके बाद सिंपली आपको अपने कीबोर्ड से विंडो की प्रेस करना है। जैसे ही आप विंडो की प्रेस करेंगे तो आपका जो नीचे का यहाँ पर ये टास्क बार होता है ये ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपना ओबीएस इस प्रकार देखिए होगा, इसको ओपन कर लेना है। ओबीएस ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक यानी कि यहाँ पर जैसे कि हम आते हैं रिकॉर्डिंग में, एक सीन आपको ले लेना है, ठीक है। सीन लेने के बाद आपको करना क्या है, सिंपली आपको ये प्लस के ऑप्शन पर जाना है और इसमें आने के बाद आपको यहाँ पर विंडो कैप्चर लगाना है। विंडो कैप्चर का ऑप्शन दिखेगा, इसी में आपको क्लिक कर देना है और इसके बाद इसका आप कुछ अगर नाम देना चाहते हो दे देंगे। जैसे मैं इसको दे देता हूँ ओपन बोर्ड, ये नाम हम दे देते हैं और इसको ओके करेंगे तो आपके सामने ये जो विंडो आपकी खुली हुई है वो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगी। अगर आपको ये नहीं दिखता है तो यहाँ से जा कर के आप विंडो यानी कि विंडो में जा कर के आप ओपन बोर्ड सिलेक्ट करेंगे और कैप्चर मेथड ऑटोमेटिक है, इसमें आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करना, इसको ओके कर देना सिंपली। और अब इसमें आके राइट क्लिक करके आपको ट्रांसफॉर्म में जाना है। ट्रांसफॉर्म में आने के बाद आपको इसको फिट टू स्क्रीन कर देना है और यहाँ से इसको लॉक कर देंगे। अब ये आपका कंप्लीट देखिए आपका सिक्सटीन रेशियो नाइन रेशियो में ये फिट हो चुका है। अब यहाँ से नॉर्मली आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग यानी कि रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हैं या आप यहाँ पर स्ट्रीमिंग भी स्टार्ट कर सकते हैं अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं। और देखिए OBS studio की सारी सेटिंग का वीडियो ऑलरेडी हमने बनाया हुआ है, तो उसको आप playlist में जाकर के एक बार चेक कर लीजिए। वीडियो सेटिंग का वीडियो वहाँ पर मिल जाएगा, तो आप अपने वीडियो सेटिंग कर सकते हैं किस किस रेशियो में आपको अपने वीडियोज को बनाना है। इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक और काम करना है। अब मान लीजिए आप यहाँ पर ओपन बोर्ड में पढ़ा रहे हैं तो आपका preview कैसा दिख रहा है, आपका वीडियो सही रिकॉर्ड हो रहा है नहीं हो रहा है, ये सब चेक करने के लिए आपको इसके लिए एक काम करना होगा। आपको OBS में आना है विंडो की प्रेस करके, और इसके लिए एक और मैंने वीडियो बनाया था कि यानी कि आपको अगर आप preview देखना चाहते हैं तो उसको आप कैसे देखेंगे, आपको वो लिंक आपको नीचे मिल जाएगा उस वीडियो को देखने के लिए, यानी कि विंडो को हमेशा टॉप पे कैसे रखना है, ठीक है, always on the top, window always on the top में कैसे रखना है, तो इसमें आपको राइट क्लिक करके इसको आपको विंडो प्रोजेक्टर preview करना है। अब ये देखिए आपका विंडो प्रोजेक्टर preview है, preview है और इसको और मैं छोटा कर देता हूँ। अब इस, इसको आप इस प्रकार छोटा कर देंगे और यहाँ पर क्या करता हूँ मैं अपने इसमें आ जाता हूँ ओपन बोर्ड में, यहीं से इसमें क्लिक कर देंगे तो ये प्रोजेक्टर देखिए अभी यहाँ से ये हट जाएगा। मैं बाहर क्लिक करता हूँ, अभी देखिए यहाँ से ये हट चुका है, ठीक है। लेकिन अभी क्या करता हूँ मैं जाता हूँ अपने इसमें क्लिक कर देता हूँ दोबारा, ठीक। यहाँ पर मैं हम आते हैं और यहाँ पर आने के बाद OBS में जा कर के हम इसमें क्लिक करते हैं ये वाला, ठीक है। यहाँ पर देखिए हमारा ये विंडो प्रोजेक्टर अभी ऑन है और हम आते हैं सिंपली अपने व्हाइट बोर्ड में और इस विंडो प्रोजेक्टर के ऊपर क्लिक करके इसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इसमें आपको कर देना है कंट्रोल स्पेस बार, ठीक है। कंट्रोल स्पेस बार आपको प्रेस करना है, कंट्रोल और प्लस स्पेस बार। तो देखिए ये मेरा यहाँ पर ऑटोमेटिकली सेट हो चुका है और ये आप यहाँ से कहीं नहीं हटेगा, ठीक है। मैं जैसे बाहर कुछ लिखता भी हूँ तो देखिए यहाँ पर पूरा मेरा preview दिखेगा, लेकिन दोस्तों ये अभी आपके उसमें अभी ये नहीं होगा। इसके लिए आपको आपको अपने सिस्टम में कुछ करना पड़ेगा, तो वो वीडियो आप देख लीजिए। आपको एक यानी कि ऑटो हॉट की डाउनलोड करना पड़ेगा और कुछ उसमें आपको सेटिंग वगैरह करना है, उसके लिए मैंने वीडियो बना दिया है।
तो आप इसको आराम से इजीली आप कर पाएंगे, ठीक है। और ये देखिए अभी यहाँ से मैं ये हटेगा ही नहीं, जब तक मैं अभी कंट्रोल एक स्पेस बार नहीं प्रेस करूँगा तब तक ये यहाँ से नहीं हटेगा। और मैं बाहर कुछ भी लिखता हूँ पूरा यहाँ पर ये preview हमारा चलता है, ठीक है। अब जैसे इसी में हम फिर क्लिक करके इसको हम छोटा कर लेते हैं, इसमें क्लिक करूँगा मैं और कंट्रोल स्पेस बार प्रेस कर दूंगा तो देखिए अब यहाँ से मेरा चला गया, ठीक है। लेकिन अभी हम दोबारा करते हैं, इसको क्लिक करके और कंट्रोल स्पेस बार प्रेस करेंगे तो ये आप देखिए यहाँ से नहीं हटेगा, ठीक। आप इसको यहाँ से चेक कर सकते हैं और यहाँ से इसको इरेज कर सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों आप आप अपने OBS में recording को स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ से आप जा करके इसमें आएंगे और यहाँ से आप recording स्टार्ट कर सकते हैं या तो स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं और ऑटोमेटिक आपका रिकॉर्ड होता रहेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने whiteboard software को OBS studio में रिकॉर्ड कर सकते हैं। और उम्मीद करता हूँ आज की video आपको पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया तो video को लाइक करके channel को subscribe जरूर कर लीजिएगा।